क्यों पहले तो चार-पाँच लड़के होते थे तो कम सकाम एक बहुत रोटी दे देती थी आज के जमाने में तुल्ले देखे एक और वो भी खेर आप सब की बहुं में तो भगवान की करपा है बहुत अच्छी मिली है और जेसी भी मिली है इमानदारी की बात है आज के समय की बहुं में तो फिर भी अच्छी है दिक्कत तो जो यह नई बीडी आ रही है ना जो बहुं है कि मेरा जोरा मेरा जोरा उसके चक्कर में घर में जगडा करे पती का प्रान खाए और आने वाले समय में दिक्कत यह है कि तेरा क्या होगा रे कालिया यह जो नई पीडी नई नई जनेशन जो हो रही है अब इनको क्या हो ना अभी तक तुम लोग तो निभा रही हो और तुमारी बंवें भी तुमें निभा रही हैं कोई दिक्कत नहीं पर इसलिए कभी-कभी बंवों से के दिया अगर हमारी तो निभ गई रे बेटा अब तेरा क्या हो तो गई इत्ते दिन निकल गए बचे कुछे साथ दिन थे भागवत में निकल गए आज कौन सा दिन है तीसरा कितना बचा चाल यूच निकल जाए काल चोता हो जाएगा परसो पांच बाच चटा अब कई करें तो कभी-कभी बवगों को के दिया करें हमारी तो निकली गई बच्पन गवादिया जवानी निकल गई शरी बुड़ापा आगिया दो रोटी खाएंगे कहीं पे भी पड़े रहेंगे रामगुन गाएंगे कोई भी दे देगा री बेटा पर दिक्कत तो अपसे जजादा प्राणखा है उलाद दादी के एक बच्चा दादी के पास आख के बोला दादी आदी दादी दादी इए ने पॉलनाच़ जलई आप बता मुझसे तैं क्यों बुल Advent है कल मम्म्मी पापा पलंग क discharge दे जवार चाहें जब अम्मत तता हरल रहे तो नहीं तो तुम द्यान रखना रहे हो इंदोर वालो तेमत बोलना भूल से बच्चे इतना प्रिश्ण करें एक छोटा बच्च अपनी दादी की गोद में आकर बेट गया बेट गया बोला दादी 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 बोली हाँ आज वो पड़ोसी है न लल्लो हाँ उसके यहां पे बूं क्योंकि उसकी दादी मर गई तो बारवे का बोजन बना है इतने में बच्चा बोला दादी अपने अकब बनेगा दादी ने एक धर के दिया अचा बच्चे भी बहुत पुराण खाए तो दादीयों के खाए तो दादीयों को यहादा सोग था विचारी बहु छोरा छोरी ने देवे तो दादी के एक तो कर लोरी में पाल लूँगी में बेठी हो मैं हूँ ना समाल लूँगी मैं हूँ ना समाल लूँगी मैं हूँ ना समाल लूँगी अच्छो इनको ना जाने क्या सोग भगवान दिन भर अब बहु का छोरा छोरी ह आए बास मैं सोना की सीड़ी चड़ जाओं बताओ सुखदेय आस्रम की चार सीड़ी चड़ते नी बन रही है सोना की सीड़ी चड़ने चलिए यहां पर तो हापड़ी बहरा रही है सोना की चड़ और उलाद भी ऐसी पर पोता भी हो गया तो सोने की सीड़ी जब दादियों की चड़ा है एई जगा हमको बुलाएं देखने के लिए गुर्जी आओ हमारी अम्मा सोने की सीड़ी चड़ रही है तो इत्ती सी सोने की सीड़ी बनवा है गरुण पुराण में लिखा है सोने की सीड़ी जब परपोता हो जाता था और डोकरी मरती थी तब अर्थी पे सोने की सीड़ी चड़ती थी और आज कल कब चड़ती है जीते जी तो तो जा जा अभी जा ब्रह्मन कभी नहीं करता है इसलिए आज भी सोने की सीड़ी में ब्रह्मन भोजनी होता कभी देखा आप लोगों ने सोने की सीड़ी में कभी ब्रह्मन भोजनी होगा क्योंकि सोने की सीड़ी का भोजन कभी ब्रह मंदिर के पीछे जित्ता आगे प्रणाम ने करेंगे उससे जादा पीछे करेंगे कौन से सास्तर में लिखाई कि मंदिर के पीछे प्रणाम करो कौन से पुरान में लिखाई कि मंदिर के पीछे प्रणाम करो कहीं लिखा देखा आरे बोले तो सरी किसी सास्तर में पढ़ा इम इमानदारी से बोलना भगवान कृष्ण के पीछे दोड़ कर चल रहा था कौन काल्या बना कथाईगी आगया जरासंद के साथ जब युद्ध हुआ था और ब्रहमनों की सेना लेकर आया था काल्या और भगवान युद्ध का मिदान छोड़कर भागे नाम क्या पड़ गया रण छोड़ रहा है तो इमानदारी से बोलो ब्रहमनों की सेना देखकर भगवान भागे भाग कर आगे जाके पीछे जो काल्या बना रहा था क्या उसको मार नहीं सकते थे आरे बोलो जंके मार सकते थे ना जब जरासंद को मार सकते हैं आधिक आधिक को मरवा सकते हैं तो क काल्यावन को क्यों नहीं मारा मेरे द्वार का दूस्य हसे क्यों सोचा इसको मारने के लिए एक काम हो सकता है कि मुझे भगना पढ़ेगा मैं भागूंगा तो ये मेरी पीट देखेगा मेरे पीट पर अधर्म का निमास होता है जितना ये मेरी पीट देखकर भागेगा उतना इसका धर्म नश्ट हो जाएगा अधर्म बढ़ जाएगा अधर्म बढ़ेगा ये उपर होगे इसलिए हमारे हिंदु धर्म की रीति है कि मंदर के पीछे अधर्म का निवास होता है इसलिए मंदर के पीछे जित्ता तुम प्रणाम करोगे उत्ता तुम्हेरा पाप बढ़ेगा पुन्नस्ट होगा उतना पुन्य नश्ट होगा आप सोचो तुमने कित्ता पाप कमा है बोलते जाओ अरे बोले तो रहे पाप कित्ता कमा है और पुन्य कित्ता कमा है सामने लोग कम परणाम करते हैं बस विचारी ये परिक्रमा कर रही थी ठक गई दिवाल से अब्रके झताएं पूरा भारत की भूमी सक गई उसिके चक्षे विचारे बोतो कहीं कहीं के संत विद्वान थे महात्मा विद्वान थे मंदिर मंदिर में फोटो चिपका दिया बहगवान का कि कम से कम इने पाप अगों नहीं लगे Гा तो फोटो चिपका दिया कि कम से कम आगे भगवान का भी दर्सन हो जाएगा पिचारे संतों ने करपा कर दी पर तुम में अकल नहीं रहे दादा कई करेगा और पूरे भारत की भूमी पर तुम कहीं पर भूम के देखना जितने मंदिर मिलेगे सब में पीछे लोग प्रणाम करते मिलेगे उनको समझाओ तो कोई समझे वे अरे बोले तो सरी क्या माला दो किया धर्ब समाला पुन्यों एसी कई गल्तिया हैं जो हम जीवन में करते रहे रहे बहुत गलतियां करते हैं हम बहुत दिये के अंदर ही बत्ती रखे जला दे हैं परिकम्मा कर ले हैं ऐसी कई गलतियां हम अपने जीवन में कर रहा हैं और भगवान से आसा रख रहा है कि भगवान हमको तार देगा सुर्ग भेजदेगा, कहीं नहीं जाएगी यहीं पड़ी दे जाए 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 तो स्वास्त का खरा भी हो जाती है कुछ जीवन को ब्रमत आउता हमें बच्चना उस ब्रह्म से हमें डर्ना उस ब्रह्म से अब भारत जी महराज हिरन की योनी में पड़ गए हिरन की योनी से निकले संतों की परिक्रमा करकर तो बापिस मनुष्दे में लगई नाम भरत पड़ गया बड़े भाई ने कहा खेत पेचे चिडिया उडाना एक बार की उड़ाई दूसरे बार ने उड़ाई राम जी को ख पागल प्रमोशन होता है समझदारी डिमोशन होती है पागल क्या है अरे बोले जम के प्रमोशन आपको कोई पागल कहे रहा है बड़े प्रसंद नहों ना बड़े बड़े अगर कोई आपको पागल कह रहा है तो उसमें प्रसंदा होना जाए समझदार नी बनना बना कभी जिन्दगी में मत बनो समझदार, घर में दो तरह किपव होती है, एक समझदार, एक पागल, जो समझदार होती है, वो 24 घंटे काम में लगने लगने लगने, काहे बजा रहे हो भी, दो तरह किपव होती है, एक समझदार है, समझदार लगी हुई है, 24 घंटे, पागल है, वो सबसे पहले डेंटिंग, पेंटिंग करके, खा पी के, वुझ जा, उसको कोई सुध नहीं क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, उसको कोई मतलब नहीं, आग लगे बस्ती में अपन रहो मस्ती में, मीरा को, कर्मा को, नाम देओ, धुरू, प्रहलाद, रामकृष्ण परमहंस, भारत की भूमी के जितने संत हुए, लोगों ने उनको पागल ही तो कहा है, क्योंकि भगवान की भक्ती में जो दूब गया, लोग कहते हैं, वो पागल हो पागल, महारा बक्ती म बारत जी महराज ने राजा राहुगन को ग्यान दिया, कपिल मुनी के आश्रम में राजा राहुगन गए है, बाबा कपिल ने भी इनको ग्यान दिन कराया, समय आया, आगे, हिन कशिप न अंदर न बाहर, न अस्तर से, न सस्तर से, न दिन में, न रात में, न न नर से, न मिरून आई भी चार किया घर आए पत्नी नहीं थी इंदर किया इंदर कियां से और पत्नी और पुट्र को लेकर रहा हिन कष्षिपू के पुट्र का नाम है जिसने आतई भगवानके नाम का इहलाद करा वो प्रहलाद हुआ प्रहलाद हुआ प्रहलाद हुआ लेकर आए विद्याद्यान करने भेजा जिसको गर्व का ग्यान हो उसे बाहर के ग्यान की जरुवत नहीं पड़ती गर्वित ग्यान पर्थम होता हूँ परतम ज्याने घर्व vitam इसलिए हमारे यह पर बुजुर्ग बुजुर्ग मातायां कहती है करना चाहिए कीर्थन करना चाहिए कतां ससंग स्म्र्वन करना चाहिए पर आज के जमाने में डॉक्तर कह देते बेडेस पलंग पे पड़ी रहो दिन बर टीवी देखती रहो और दिन बर बर टीवी में धिसुम धिसुम तो वो उलाद भी ऐसी पेदा होती है दिन बर ये वो तोड़ती फिरती है मिले है रोती ही मिले तो उलाद भी ऐसी पेदा हुई है एक मिनिट सकनी नी बेट है एक मिनिट कई-कई बूजरदों बुजरदों को तो बत खुस्ता आ जातर की देती है हमारी पी 4-4 उला थी खिला दो पिला दो पटक दो अराम से खेलती रही एसी उला थी ने पेदा करी ये तो मिनुट चेंद्जीन तो may हिंड कशिंग ने पूचा जब हीनक श्रीक को की बेहन चली गई समाप तो पूच्छा कहां है तेरा भगवान सर्वस खंबे में है खंबे में भी है गजा का प्रहार करा खंबा तूट के नीचे गिरा नर्सिंग भगवान प्रगट हो गए बोलो नर्सिंग भगवान एकी नर्शिंग भगवान प्रगड़ दो है महाँ शाम का समय था पकड़ा देहली पर ले गए ना नीचे मरे ना उपर जंगा पर मारा ना अंदर ना बाहर देहली पर ना अस्त्र से ना सस्त्र से नक से ना दिन में ना रात में शाम के समय ना नर से न पशु से नर्शिंग बनकर ना ही बारो महिने में मरे इसलिए एक अधिक कर अधिक मास आतों को फाड़ा आते निकाल कर गले में धारण करा देवतावने पुश्मों की ब्रश्टी करी बोल नर सिंग भगवान की ही नर सिंग भगवान का आनंद सुख पराप्त हुआ रिलाज जी ने स्तूती करी है महराज नरहरी नंद लाल बजो नरसी है गोपाल नरहरी नंद लाल बजो नरसी है गोपाल नरसींग भगवान नरसींग आनंद में रहे कर प्रियाद को जिब्या से चाट कर पशूता दर्शाते हैं इस्तोती कर आनंद सुख प्रियाद जी महाराज पाते हैं आगे गजगरह का वर्णन एक सुंदर सरोबर में हाती स्नान करने गया मगर ने पाउं पकड़ा छूटता नहीं बहुत प्रियास किया अंत में पूरा परिवार जब हार गया तब भगवान को गुलाया भगवान ने आकर सुदर्शन उठाकर उस मगर का चीश काटा है हाती का पाउं छूटता है हो हो नाम का सुदर्श भगवान का इस्मन करकर जाता है कोई नहीं आता कोई नहीं आता मेरा श्याम आता है बस एक वही है सम्मक में पहुँच बाकी का कोई आता है अच्छा मरते समय लोगों को फोन करके क्यों बुलाते है आप लोगों को मालूम हो तो जरू बताओ मुझे बुआ जी आजाओ अम्मा जा रही है मतलब बुआ की यमराज से अच्छी पट्टी होई हो सकता है यमराज बुआ जी को देखके छोड़ जाए पडोसन को उठा के ले जाए या बुआ की आँक से डर जाए करते लोगों मामा जी आजाओ अम्मा जा रही मामा जी आगया अच्छा मरने वाले से उच्छा भी जाता है देखो कौन खड़ा पास में बुआ जी खड़ी मामा जी खड़े काका जी खड़े और अम्मा इदर मुझ फेर लेती इनी के कालन ठॉमा तो मर रही ऑख में से आशु जड़ते देते हैं मुझ से बोल नहीं पाती परिवार के लोग कहते तुम्हें पेचान गई इसलिए रो रही है अंमा से पूछो इसलिह रो रही पूरी जिंदगी लगान इखोल लो तुम्हें तुम्हारे कार्णी मर रही रही ना परिवार वालों से हमारे मरते समाएं, जब प्रान चूतें, डॉक्तर अपना काम करें, पलंग के पास में कोई मत खड़े होना, तुम को देख कर नहीं मरना चाहते, तुमें देख कर मरेंगे वापिस तुम में उलग जाएंगे, फिर मरना काम करना। भजन चिप्त कर, इस्समर्ण करें, भजन करें, बस नाम जब दें, मुख में हो राम नाम राम सेवा, हाथ में तू अकेला नाही प्यारे राम तेरे साथ, अंतिम समय में बोसाथ। हारे, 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 तुम हारे के साहारे, हम दुनिया में जगत में हार जाएं, पर एक साहरा आपका है, आपकी प्रता है, आपके दिमन, कोई, कौन होगा, मारा, बाग के भी हारे, मेरा ठाक्तुन, मेरा लाड़, मेरा कृष्ण, मेरा गोपाला, मेरा कनिया, बस एक बहिस, हाथी का पाउँ छूटा, देवतारक्षसोने मिलकर समुद्र का मन्थन करा, सब कुछ निकला, रतन, मानिक, मोती, सोना, चांदी, हीरा, पन्ना, गव, और्ष्टी, सब निकली, लच्छ मी वोगी दे, अमरत निकला, विष्ण निकला, विष्शिव जी को दिया, अमरत देवता ले जा रहे थे, रक्षसोने, छुडा लिया, आपस में, भगवान में मोहिनी बनकर, अमरत बाट दिया, चंदर सूरी ने कहा, ये आ हुए, सीज कटा, उपर का भाग रहू, नीचे का भाग के तु हो, राजा बली की सत्ता स्थापित हो गई, अदिती माता ने कश्छ बावा से बिंती करी, मेरे गर्व से कोई ऐसा पुत्र हो, जो इंदर की सत्ता को ला कर दे, राजा बली से कुछ लेकर आए, कश्छ बा जलता से अदिती माता के गर्व में भगवान वामन आकर विराजमान हुए है, अदिती माता के गर्व से वामन भगवान प्रगट हुए, बोल वामन भगवान की ही, अदिती माता के गर्व से जब वामन भगवान प्रगट हुए, राजा बली पधार रहे हैं, जोरदार तल राजाबली के दर्वाजे पर्वामन भगवान भिक्षा मांगने के लिए जा रहा हुआ तीन बगभुमी का दान मंगने के लिए जा रहा हुआ तीन जोर दान ताली बजाए भामन भगवान पदार रहा है तेरे ग्वारे खडा भगवान भगत घर देले जो दी बगत घर देले जो दी तेरे द्वार खड़ा भगवान भगत भर देरे जोड़ी तेरा होगा बड़ा एह साथ के युग युग तेरी रहे की साथ भगत भर देरे जोड़ी तेरी द्वार खड़ा भगवान भगत भर देरे जोड़ी राजा बली के दर्वाजे पर बामन भगवान भिक्षा मांगने के लिए खड़े हुए महाराद तीन पगभूमी का दान दे दीजिए अब आजाई राजा बाहर जाकर बिक्षा के लिए बोलते हैं बरामन देउता आपको क्या दूआ तीन पगभूमी का दान चाहिए महाराज तीन पगभूमी में तुम सही से सू नहीं सकते बेट नहीं सकते करोगे क्या महाराज आपका काम देने का मेरा काम देने का आप दीजिए और महाराज तीन पगभूमी के दानों को देने के लिए आतुर बामन भगवान संकल कली है राजा बली से के प्रधवी ना पी एक में दो जे में आकाश तीज़ डग यहां करते लखे सबही असुर ने राज महाराज तीसरा पाउं कहां रखे बामन भगवान के संकल में राजा बली ने अपना मस्तक आगे करा सीष जुकाते ही राज बली के मस्तक पर बामन भगवान अपना तीसरा चरण रखा देव उता उस्वों की ब्रष्टी करे गंतर बगान करे अफसरा नत्यकरी चारो तरब सुक्समाहित हुआ कोल वामन भगवान पीज़े हाँ जजमान आए वामन भगवान का पूजन करने के लिए ध्यान दें आज कथा का तीसरा दिवा से है वामन चरीत रख्यों और अगरन्य हैं कल कथा में राम जन्मुस्व और कृष्ण जन्मुस्व की कथा होगी बड़े भा ध्याओ बथी से कल की कथा था कृति दस बजये से चालू होकर ठीक रैक साड़े बारह वजय तक रहे कितनी बज़े ज़ें के बोलें साड़े वाले और चाहिझो बारह बजले राम जिया का जन्मुस्व करके कथा को विराम देंगे उसके बाद में कथा कल स्था काल कल दो आणन्द से कल सुभा के कर्म में राम जन्म की कथा पर पहुचेंगे और सुभा कर्म बा निश्य समय पर पहुचकर आप भी अपने हाँ टोफी माखाने ला सकते हैं छोटी छोटी मिश्री मतलाना चीटीवी टी होती है तौफी माखाने बड़ी-बड़े जो समागरी हो वो लुटा सकते हैं बड़े आनंद से कल भगवान कृष्ण का जनमोस्व शाम की कता में उसुविरे भगवान राम का जनमोस्व होगा बामन भगवान की पूजन हो रही है आप सब भी बामन भगवन की विच्छा का दान देंगे ब्रामन आपके पास में जोली लेकर आएंगे आप उसी में बामन भगवन की विच्छा देंगे जिनोंने इस पुनीत पावन कथा महोस्व में भंडारा भोजन में ब्राह्मन भोजन आदिक में दान सयोग दिया है उनके नाम की भोशना कर रहे हैं नितेश जी हर्डिया इंदोर से 101 रुपे नेतिक जी हर्डिया इंदोर से 101 रुपे इवान हर्डिया इंदोर से 101 रुपे दिये हैं, काजी शर्मा जैपुर से आए हैं, जिनकी ओर से 1100 रुपे की सहयोगराशी प्राप्त हुई है, जो और दार्ताली वजाएं, गुप्तदान 200 रुपे प्राप्त हुए हैं, सुरेंदर जी गरगर, भटिंडा पंजाब से आप आए हुए हैं, जिनकी ओर से भोजन बंडारे में, एकिस्सो रुपे की सहयोगराशी प्राप्त हुई है, जो और दार्ताली वजाएं, बनवार इलाल जी अगरवाल जैपुर वालों की ओर से 2200 रुपे की सैयोग राशी प्रापतो हुई है जोरदार तालिवना, πीना जार दोग्राशी प्रापतो हुई है भोजन बंडारे में, शिरिमति मनीशा जी मोरे की ओर से 5500 रुपे की राशी है, ये कल गोश्ना हो चुकी थी और शीमती शार्दा हडिया जी की भी गोश्णा कलो चुकी थी चीतलाल जी विजय जी देवली तोक से हैं इनकी ओर से 2100 रुपे की राशी भोजन बंडारे में दी गई है शाम भाई शाहा जलगाउं वालों की ओर से 1100 रुपे दीपक भाई चपकाना वालों की ओर से और 200 रुपे भोजन बंडारे में दिये गए हैं जोड़दार तली बजाएं सुरिकांत जी मिश्रा अंबाला से हैं आप आर्मी में हैं और बहुत सुंदर सेवा आप देखते होंगे भोजन आप करते हैं उसके बाद जो पोच्छा लगाया जाता है वो आप ही सेवा प्रदान करते हैं जो कि आप मिलेटरी से भी हैं सुरिकांजी मिश्रा अंबाला से आएं शरत कुमार जी माथूर दस लड़ा इंदोर से हैं आप 1500 रुपे की सयोगराशी प्रदान करें हैं रामकिशन जी रेखा कुषवा इंदोर से हैं आप बहुत अच्छे सेवक हैं और इंदोर से हैं ब्रामन भोषी मती गीता भाई जी हड़िया इन्होंने 2100 रुपे की राशी दिये रमेश्चंदर जी मौरे आपने 500 रुपे की राशी प्रदान करी है जोरदार तलिवा जाने आपका जो सहोग मिला है समीती को आपके द्वारा जो बोजन प्रदान करी है आधिक आधिक में सहोग मिला शिखा खरगोन मंडल की ओर से 4500 रुपे की सहोग राशी राशी जो महिलाएं आई है और पुरुश्वर गाएं है जो भी समीती खरगोन से गता सुनने के लिए या गुरूप आया है उन सभी की ओर से एक कावन सो रुपे की राशी विटले सिवसमीती को यह भोजन बंडारे में दी गई है बहुत बहुत दन्यवाद आप जो आज पूर्णी मा के दिन दान दे रहे हैं भोजन बंडारे में उसके लिए धन्यवाद राशी हमारे शर्मा जी जो की डंडी आश्रम का सुन्दर कारेभार देखते हैं मेनिजिंग देखते हैं ऐसे शर्मा जी की ओर से पूर्णी मा के दिन बोजन बंडारे में एक हजार रुपे की सहयोगराशी प्राप्त हुई है जो और दाताली बजाए बहुत बहुत धन्यवाद शर्मा जी बहुत कम ऐसी जगह होती है जहां पर आश्रम की ओर से भी दान आता है यह बहुत कम जगह भूतों न भविश्यत है अपन कितनी जगह कथा करते हैं पर हर जगहा पर हम देखते हैं कि लोग उसको खीचने की सोचते हैं पर पहला आश्रम देखा जहां पर आप ल रुपे की सहयोग राशी दी है जो और दार तालिव जाए इसे बहिया के लिए श्रीमती पेमलता जी हड्या जी की ओर से ब्रामन बोजन में पंद्रा सु रुपे की राशी प्रदान करी है हमारे गहलोजी की ओर से जो की जोत्पुर के निवासी हैं और सलसंग समीती से की जो सहयोग दे रहे हैं अमिता हमेरी सुमित्रा बेन सोलंकी की ओर से ग्यारा सु रुपे की सहयोग राशी बोजन बंदारे में प्रदान करी है बहुत बहुत धन्यवाद आप शकुंतरा भाटी जी की तरफ से ग्यारा सु रुपे की सहयोग राशी जोत्पुर वाली बे सवाप जियान कराएं विटले सवाशमीदी में आने के लिए равaha σo. अईरशार जो रिथा किरामा में अप sirmaji की नमाचा एविप 통 भाग अ जिन जिन के नाम लिये हैं वो भी यहां पर पदा रहें उनका यहां पर स्वागत है साथ में जिनके नाम यहां से पुकारे गांए वो सबी आएं सब का था यहां बिटले सिवा समित की होगे। जिनकी पोथी बेठी है, उन जजमानों के नाम कल आएंगे, उनको कल बुलाए जाएगा। आज जिनों ने दान दिया है और अपने दिल से, आपने भाव से आप जजतान दे रहे हैं। ब्राह्मन भोज, संत भोज, आधिक आधिक और आप सभी के बोजन बंडारे में जोड़दार काली वजाते हुए, आप लोगों का सहयोग। ब्राहिझ अकाली में दोड़दाब में लाव से, जाखिक चाली में पॉचए अढんだ, आपकत। आप है कि वजसे पह लाव से फजसे आप कार्में का बड़दा этой काली Тह का klass Organization झाल झाल मुन्नी भाई जी सेंजी क्यों से इंदोर से पांचोर रुपे बोजन बंगारे में दिने हैं मुन्नी जी से इंदा बड़िज क्यों से बेंदा हैं झाल झाल